कि अलो स्टूडेंट्स वेलकम टू केरियर क्वेस्ट ओफुली तो अड़ी त्यारी एक्सामस दी बहुत वधिया चल रही होएगी आज जैसे जो इनिशेटिव लेके आये हैं मॉडरन हिस्ट्री दे कुछ MCQs तो अर्डिनाल डिस्कस किते जानगे हर एक सब्जेक्ट दी अपर वीजन इसे तरह करांगे जिना ने मॉडरन हिस्ट्री दा स्लेबस कर ले आए ओ ये MCQs दा सेशन लगा सकते ने जिवें-जिवें क्वेस्ट्न जानगे तुछी ट्राइख करके देखने ने जितो अर्डिन तो सॉल्व हो रहे ने राइट आए था तो अनूं कॉंफिडेंस फिल होए अपनी त्यारी नों लेके अधर्वाइस में हर्ड गुस्ट्न दा अन्सी क्यूस तो सही अंसर भी दस्तांगे तो एक्स्प्लेइन भी करांगे तो दे नाडल रिलेक्टेड केड़े कुस्टन जे खांचो हो रा सकते हैं जी आज दा सेशन वदिया लगदा है ता लाइक से दूर करें क्लास स्टार्ट कर देयां फर्स्ट क्यूस्टन है फूस फाउंडर ऑफ ब्रह्मो स्माज फाउंड़ इन एटीन ट्वंटी एट अन्नु सब नू पता है कि 19th century ची 19th century तो हिंडिया दे वीच्च सोश्य रिलिजिस रिफॉर्म साट होगे सी ब्रह्मो स्माज आर्या स्माज या प्राथना स्माज और क प्राइट आंसर है अप्शन डी राजा राम मोहन राय ने 1828 ची ब्रह्मो स्माज जी स्थापना किती सी ते सब तो पहला सोशल एक्टिविस सी इंडिया दे जिनना ने स्माज जियों गुराहिया दे के लाब आप अवाज उठाई सी इनना ने जड़ी सब तो फेमस कॉंट अच्छो सतीकता बैन किती सी बट ओधेली जिनने भी जादा इनिशियाटिव लेए सी वो राजाराम मोहन राय ने लेए सी ते गुरमो स्माज दिस्थापना इनाने किती सी अठाउशो अठाई ची जो इसेकंड क्वेशन है वन वोस इंडियान नेवी एक्ट पास हो थी आ 1967, 47, old thingyy, फिल, 37 and 77 नेवी एक्ट टेव का में लेक्ट करने किने ले otoram ड़ियी ये सब कुछ रूल्स हैं में लेक्ट पाम्ट प्रब्राइज द्यां इंडियन मेर इंडिया पावर इस्ते रूल से डिफाइन किते थी थी थर्ड कोस्टन है वो एस्टिमेटर दे नेशनल इंकम पॉर दे फॉर्स ताइम इन इंडिया दे विच नेशनल इंकम के पूरा इंडिया दी कमाई किन नहीं है ते पर-capita income हो दा एस्टिमेट सब तो बहला किसने लग पॉल्ड मैन उस इंडिया किनना नू किया जांगा तो दादाबाई नारोजी इनना ने 1867 जी को भुक लिकिसी पॉर्टी एंड अन ब्रेटिश टूल इन इंडिया इस बुक दे विच दादाबाई नारोजी ने दस्या सी कि ब्रेटिश ने इंडिया दे विच अपनियों पॉलिची जी किनना जाधा लू किती है तो इंडिया भी इननने उस ताइम नेशनल इंकम दसी सी पर एक कैपिटा एंकम पावर्टी एंड अन ब्रेटिश रूल इन इंडिया इस बुक दे दस्या सी कि पर कैपिटा इंडिया दादाबाई नारोजी ने विच दे अपनिया दादाबाई नारोजी नेक्स्ट फॉर्थ वर्ट वर्स्ट ब्रोक आउट इन इंडिया वर्ल्ड वर्स्ट किस साल स्टाट होई सी तब नू पताई चार साल चली सी एली वर्ड वर्ड वर्स्ट तो स्टाट होगे नाइंटीन एटीन तक वर्ल्ड वर्ड वर्स्ट टाइम प्रियोड ऑप्शन बी इस दे राइट आंजर नेक्स्ट फिफ्थ विस्टन वट वस दे कैपिटल ओफ महाराजा रंजी सिंग्स फिंग्डम इजी कुस्टन है ओप्शन ने पटना फटेपुर सिक्री इसलामाबाद या लहूर तब नू पता होगा लहूर महाराजा रंजी सिंग्डी कैपिटल सी इन फैक्ट लहूर नो दिक्तन तो बाद ही उननने राजा दा टाइटल लिया सी महाराजा रंजी सिंग्डम दी कैपिटल सी नेक्स्ट इस इस्ट क्टिव रेजलीशन तो गाइड देलीशन अफ देलीशन वस्मूवड बाई किन ने उस्मूव ने जवाहरल नहरू किर्णबेदी या के आम्मची जवाहरल नहरू आप्शन ए इस राइट अंसर जवाहरल नहरू ने 13 दिसेंबर 1946 दे विच्च अब्जेक्टिव रेजोलिशन मुव किता सी अध्य आप पांजेदों इंडियन कॉंस्टिशुशन पढ़ दिया हुद एच्छ जोड़ी प्रियम्बल लिखी हुई है यह कोस्चिन के अंदा हुदा के प्रियम्बल है इनिशिली की सी के अब्जेक्टिव रेजोलुशन प्रियम्बल मेंशने है नेक्स्ट प्रियम्बल है वो रूट दे बुक ग्लिम्चेज अब्ड वर्ल हिस्ट्री ना चो किस ती बुक है शशी तुरू महत्मा गंदी नीरची चोदरी यां जवाहरलाल नेहरू नेहरू ग्लिम्चेज बुक तो ज्यादा एक लेटर सी ज्वाहरलाल नहरू ने काफी टाइम स्टडी किती यहां जेलां चाही जनो रहे उनने लेटर लिखे सी उस ताइम भी कंटेंप्रेरी वर्ड पॉलेटिक्स की जादरी सी जो कुछ भी ब्रेटिश गोवर्मेंट गा दुनियां दे इस चाल र लेटर सी जेड़े इननने लग लग जगामा ते लिखे ते जो दो ही पी एम बढ़ गे ता इननने वो लेटर्स कंपाइल करके बुक पब्लीश करवाई सी ग्लेंट्स अब वर्ड हिस्ट्री ज्वाहलाल नहरू ओप्शुन दी इस दराइट अंसर एट्थ क्वेस्टन है एसी ज्वाहल इसद पैंडिय जटेंड्य पंपशन क्स साल भनी सी 44 जिल्थी आंड़ोग्स्टी इसी कंपनी सैंटियाइट एसी बिटा इसी हम्दट्नेंर्स अंटजित्शीं दी नहर्याण दीया महाराणी नहीजबग फॉर्स्ट देन सी, 31st December 1600 दो news, east India Company, England, union team उस्ट time, इंग्लेंडी महराणी इंदेने एलिजाबेग फ़स्ट जिन्ना ने दोसो टाइसो बंदयानू ए कंपनी बनाके प्रमीशन दित्ती सी 15 साल दैनने प्रमीशन सी कि 15 साल ये कंपनी इस्ट दे देशा नाड़ फार कार सावदिया इस्ट इंदिया कंपनी अप्मा क्या दन्या बट जदोई बनी सी 16 सो इस ताइमे दा नाम बहुतल वड़्डा सी दे दा पंपनी अप्मा कंपनी बनी सी 15 सावद विचे दा इनाम अंद इस्ट इंदिया कंपनी आट अनसर आप सूलांसो थी संबर सूलांसो नू एलिजब़ फस्ट दे ताइम इस्ट इंदिया कंपनी बनिया next question, ninth question, पीपु सुल्टान वोज आवसो नोन अस टाइगर ओफ मसूर, डेलि, आग्रा यंग वालीर थे लिना नएंग्वी भी चैने लोगनीलिन पेटी अम्हें आंगलु मसूर वाले पीपु सुल्टान मसूर लाजा शी नह नो टाइगर ओफ मसूर भी केंदे ने क्योंके बाक्की इंडियान रूलर्स वांगो इनाने जल्ली आर्मी सी मननी इनाने इंफेक्ट फ्रांस नाल काफी नेगोशियेशन्स कितियां सी तांके ए अंग्रेजानों पार अच्छो काड़ सकान ए जैकोबिन क्लब देवी मेंबर सी नेपोलियन नाल काफी टाइम थक इ उदी हेल्प नाल है अंग्रेजा नाल लडचा कान परेंड चाहर जन्देने 1799 देवीच अंग्रेजी नानु फाइनली हरा जन्देने तेहें मर्जन्देने बैटल ग्राउंड चाहर नानु टाइगर ओट मैसूर के आजांदे अप्शन ए विक्राइटां चाहर तेंथ साल उन्ना जन्मोया सी 1772, 1822, 1872 या 1922 देखो जेड़े खास खास फ्रीडम फाइटर्स ने ना जेड़े जन्दे मतलब हले तक मॉडरन इस्टी देवीच टोटल पंज या सत्ते में दे प्रेडम फाइटर्स ने जिना दिया स्पेशल जीवनिया या ब्रुक्स चाहप दिय इना ने बहुत कॉंट्रीब्यूट करया स्पेशली साउथ इंडिया देवीच जिमें नॉर्मल माठ हों देने ता इना ने प्रॉपर इक तर्म पर चार्क भी रहे ने ना ने बहुत तीच किता है फिलोस्फी ना दा बर्क हीर पुछ या गया है 1872 चे ना दा बर्क होया सी जिस दिन अपा इंडिपेंडस जे बनान्या 15 अगस्त 19 1872 नु इना दा बर्थ सी 15 अगस्त नु इना दी बर्थ अनिवर्शरी इंडिया अथ साल चिरी अर्बिंदो जी थी अप्शन C राइट अंसर है ग्रेशा ने किस कंपनी नु घराया सी जर्मन फ्रेंच इंडिया या अमेरिकन इजी गस्त ना है फ्रेंच प्रांस नु इंडिया दे विच्छों बैटल अफ वंडिवर्श तो बाद अंग्रेशा ने राता सी फाइनली एँ बैटल होई सी 1760 देविच्छ तेस लडाई तो बाद इंगल्यान ते प्रांस गिया इंफेक्ट तीन करनाटक लडाईया जडिया पापड़ देया त्री करनार्टक व्वर्ण होई एंसी इंगिल्यान ते फ्रांस दे बिच्छ ते लास्ट करनाटक वहुर्ट ची ऊदेच बैटल ऑख वक वां डिवाश हों रिया थार्ड करनाटक वर्च ते फ्र एंग्लैंड देथेवर्बद्धु प्रांस फाइनली हार खन दा इंडिय इंडिया देविच्छों इकतना नाल खतम हो जान दिया या एकसाइड हो जान दिया 12th question है Who was the first governor general of Bengal? William Banting, William Denison, Lord Napier या Warren Hastings ताह हुन तो पहला या बाकी companies भी जो अपना modern industry start कर देया ताह इंडिया देविच्छ एर एक company अपना governor appoint कर दिया इनने पुछे governor general कान सी जदो इस इंडिया company काफी power require कार लें दिया एरिया जित्कन लागजन दिया Bengal चे प्लासी दी लडाईं दिया बक्सर दी लडाईं दिया ताहना नू लगदा के उन company देड़ा power हो ज्यादा वादरी है तव पावर नू कंट्रोल करन लें इंगलेयां दिस तारिक act लेके अंदिया regulating act to regulate the company एस regulating act दे विच मैंशन सी कि जेड़ा उस ताइम गवर्नर होलगा उदि पोस्त इंक्रीज करती ते उनू गवर्नर जेंरल बनाता ता गवर्नर जेंरल उही गन्दा छेड़ा उस ताइम बंगाल दा गवर्नर सी ते राइट अंसर ए सकति जगा घंघ सिन थी पोल से और ढगी है से नेक्स्ट चोप्ध क्सक्टन नमबर थर्टीन विक्तोरिया मैमोरियल इन क Het ऑब कोशट वीडल अर१ वी थै वयर्थ वायी संग मरमर भी बहुत बढ़त है अलिशान बिलडिंग वनिंग व्या है इनने पुछे वो बीडिंग ने प्रपोल्स किती सी बनवां ली लॉड कैनिंग, जॉर्ज कर्जन, जिलियम हेस्टिंग, जॉर्ड विलियम बैंटें बंगाल से काफी टाइम रहन देने ब्रिटिश कंपनी, इनफाक्ट, 17th century, 18th century दा पावर इनननों बंगाल जो ही मिल ली है तें बंगाल जो फिरे अपनी उथिदी राणी महाराणी विक्टोरिया नों कुछ कर्न वास्ते एक पलेस बनां देने क्वेस्टन नंबर 14 इंडिया गेट वास दिजाइंड बाई इंडिया गेट सब नूं बता है देली चे एधाड डिजाइन किसने चार्गिस्ता सी आर्किटेक्ट कौन सी यह जा इंडिया गेट मनाया गया सी वर्ल्ड वर फस्ट होई जेडी ओदेच इंडिया दे सैनिक देडेश यह जोए सी उननानू शर्दान जली देन वास्ते नानू कमेमोरेट करन वास्ते इंडिया गेट डिजाइन किता गया सी डेली चे एधे चीफ आर्पिटेक्टर सी चावर्ड सी रूट टू इंडिया कि नू पता है कि जो नो ग्रेजी कंपनियां इंग्लैंड फ्रांस पुर्टगाली डच जेडे वी अम्देने यॉरप तो इंडिया चे उनना नू यॉरप तो इंडिया दा सब नू पता सी के इंडिया किस डिरेक्शन चाहिए पर विकज नास सारा अरेबियान पनिंसुला है अरभी लोग शी आटमन एंपायर सी तो लैंड रूट तो ट्रेड में सी कर सकते इंडिया ना ताहना नू चाहिं दा सी के सी रूट तो किसे तरीके ना लिए इंडिया दरा मेंजी तांके ना नू अरभ बपारिया ना लड़ना ना पर इंडिया से सब्सक्राइब पहला सी रूट रही आया सी वास्कोडी गामा ये रहे ऑप्शन बी राइट आंसर है वास्कोडी गामा ने 1498 देविचे इंडिया दा सी रूट लब लिया सी ते केरला भी कालिकट पोर्ट ते इंडिया चाले सी किस्टन नुम्ब्र 15 दा अंसर है ऑप्शन बी नेक्स्ट नुम्ब्र 16 सुबध चंदर बोस बोस बारनी हिंड डियर सुबध चंदर बोस जी दा बर्थेयर की शी अग सुपने मिघिट ऊंदेना हिए तोसी काथ जहीं अग औरवाइज इनका तुक्का हैं नीबा साथ देओं तुमसी श्योर शॉर्टों के हां इस सही अंसर है ता लगाता कि दो अधर्वाइज यो क्वेस्टेंज चद्डण वाले हुंदे ने जिन्ने याद किता हम पतावेगा ओप्शन सी राइट आंसर है 1897 दे विच्छ सुबास चंद्र बोश्जी दे जनमंदाई अप्शन सी राइट अप्शन सी राइट अप्शन